डियर स्टूडेंट, अगर आपको भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है और क्रॉप करना है। तुरंत पाँच सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, सी बी एस ई बोर्ड का हो, राजस्थान बोर्ड का हो या अदर किसी भी बोर्ड का हो, या क्लास छः से बारह आई I T, J E E, NEET या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ के इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौ से बारह के बच्चों के लिए Live Classes Hindi medium और English मीडियम में चल रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे इस एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। डाउटनट के इस एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।
नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में प्रश्न माला सोलह पॉइंट दो यानी राजस्थान बोर्ड कक्षा दस गणित में ये आपके चैप्टर है सोलह पॉइंट दो यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। अगर आपने सोलह पॉइंट एक के जितने भी एग्जाम्पल हैं और उस एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चन हैं और सोलह पॉइंट दो से संबंधित जितने भी आपके एग्जाम्पल हैं, अगर आपने उन वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उन सभी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां जाकर आप उन सभी वीडियो को अच्छे से देख सकते हैं और अच्छे से अपनी तैयारी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम प्रश्न माला सोलह पॉइंट दो इस एक्सरसाइज में टोटल आपके तेरह क्वेश्चन दे रखे हैं, उन सभी तेरह क्वेश्चन को हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। तो वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देखना है। क्वेश्चन नंबर वन आपको दे रखा है कि एक बेलन है, उसका व्यास आपको दे रखा है, यानी एक बेलन है, एक सिलेंडर है, उसका व्यास कितना है चौदह सेमी और ऊंचाई कितनी है पंद्रह सेमी। यानी बेलन का जो व्यास है, जो डायमीटर है, वो हमें दे रखा है चौदह सेमी। तो रेडियस है, जो त्रिज्या है वो कितनी होगी, व्यास की आधी त्रिज्या होती है, तो व्यास चौदह सेमी है तो त्रिज्या का मान कितना आ जाएगा सात सेमी। और ऊंचाई हमें कितनी दे रखी है पंद्रह सेमी, यानी एच का मान भी दे रखा है। अब हमें निकालना है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब देखिए बेलन का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला आपको याद करना है और हमें आयतन भी निकालना है, यानी बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन ये दोनों ही हमें निकालने हैं। सबसे पहले हमें क्वेश्चन नंबर वन है, उसमें जो हमें क्वेश्चन में दिया गया है उन सभी को हमें लिखना है, उसके बाद में हमें इसका आंसर निकालना है। तो देखिए हमें क्वेश्चन में बेलन का व्यास दे रखा है, यानी बेलन का जो व्यास है वो हमारे पास क्वेश्चन में दे रखा है चौदह सेमी। तो बेलन की जो त्रिज्या है वो कितनी आएगी, यानी व्यास की आधी क्या होती है त्रिज्या, व्यास की आधी क्या होती है त्रिज्या, तो त्रिज्या का मान कितना आएगा सात सेमी आएगा। अब बेलन की ऊंचाई यानी जो बेलन की हाइट है एच का मान है वो भी हमारे पास दे रखा है, कितना दे रखा है पंद्रह सेमी। तो एच की वैल्यू पंद्रह सेमी है और आर की वैल्यू यानी त्रिज्या का मान कितना है सात सेमी। अब हमें क्वेश्चन में सबसे पहले निकालना है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो बेलन का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसका फार्मूला है आपके टू पाई are कोष्टक आर प्लस एच। अब देखिए दो का दो लिखना है, उसके बाद में गुणा पाई की वैल्यू क्या है बाईस बटे सात, उसके बाद में गुणा आर का मान कितना है सात सेमी। अब देखिए इस सात से ये सात कट जाएगा तो दो को बाईस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा चौवालीस, और यहाँ पर आर की वैल्यू क्या है सात सेमी प्लस एच का मान कितना है पंद्रह सेमी। अब देखिए सात प्लस पंद्रह कितने होते हैं आपके बाईस, ओके, यानी सात से सात कैंसिल। अब दो को बाईस से गुणा करेंगे चौवालीस सेमी और कोष्टक में क्या है आपकी बाईस सेमी। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे, यानी चौवालीस और ब्रैकेट हटाएंगे तो किसमें जो गुणा का निशान लगेगा और गुणा में क्या है आपकी बाईस सेमी। अब चौवालीस सेमी को बाईस सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा आपके नौ सौ अड़सठ सेमी स्क्वायर। ये आपके क्या है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब हमें निकालना है बेलन का आयतन। तो देखिए बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला है आपके pi r square h, pi r square h. अब देखिए पाई का मान कितना है आपके बाईस बट्टा सात होता है, उसके बाद में गुणा का निशान है, आर का मान कितना है सात सेमी और स्क्वायर है इसलिए हमें आर को कितनी बार लिखना है दो बार, और गुणा में क्या है एच, तो एच का मान कितना है पंद्रह सेमी। अब इसको सोल्व करेंगे आगे तो देखिए ये सात से ये सात कैंसिल, अब बाईस को सात से गुणा करेंगे, उसके बाद में किससे गुणा करेंगे पंद्रह से, तो बाईस सेमी गुणा में सात सेमी और गुणा में कितना है पंद्रह सेमी। अब बाईस को सात से गुणा करेंगे तो क्या आएगा एक सौ चौवन, और सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से गुणा करेंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर और गुणा में क्या है पंद्रह सेमी, यानी एक सौ चौवन को पंद्रह से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके दो हज़ार तीन सौ दस, और सेमी स्क्वायर को सेमी से गुणा करेंगे तो सेमी क्यूब। और आप जानते हैं कि जो आयतन होता है यानी जो वॉल्यूम होता है आयतन होता है वो आपके क्यूब में आता है, किस में आता है क्यूब में, और जो क्षेत्रफल है वो होता है आपके स्क्वायर में। क्षेत्रफल किस में आता है स्क्वायर में। अगर आपको मीटर दिया गया है तो मीटर क्यूब में आएगा आयतन और क्षेत्रफल आपके आएगा मीटर स्क्वायर में। अगर आपको सेम सेंटीमीटर दे रखा है तो आयतन है वो सेंटीमीटर क्यूब में आएगा और जो क्षेत्रफल है वो आपके सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। क्वेश्चन नंबर दो आपको दे रखा है कि एक लंबवर्तीय बेलन है उसकी ऊंचाई आपको दे रखी है, यानी बेलन की जो हाइट है एच का मान है वो कितना दे रखा है सात सेमी, और आधार की जो त्रिज्या है यानी त्रिज्या आर का मान कितना दे रखा है तीन सेमी। अब हमें निकालना है इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, यानी इसमें आपको तीनों ही निकालने हैं। पहले आपको वक्र पृष्ठ निकालना है, उसके बाद में संपूर्ण पृष्ठ निकालना है, उसके बाद में आयतन। और क्वेश्चन में हमें ऊंचाई का मान दे रखा है और त्रिज्या का मान दे रखा है। तो क्वेश्चन नंबर टू में हमें दिया गया है कि बेलन की ऊंचाई और बेलन की जो ऊंचाई है एच है उसका मान कितना दिया गया है सात सेमी। और बेलन की जो त्रिज्या है आर का मान है वो हमें कितना दिया गया है तीन सेमी। अब हमें निकालना है कि बेलन का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसका फार्मूला, यानी बेलन का वक्र पृष्ठीय निकालना है, संपूर्ण पृष्ठीय निकालना है और आयतन निकालना है। तो सबसे पहले बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और इसका फार्मूला होता है टू पाई आर एच। अब देखिए टू का टू लिखा है मैंने, उसके बाद में इनके बीच में साइन किसका है गुणा का, पाई की वैल्यू क्या है बाईस बट्टे सात और गुणा में आर की वैल्यू क्या है तीन सेमी और गुणा में एच का मान कितना है सात सेमी। अब इस सात से ये सात कैंसिल, ओके। अब दो को बाईस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा चवालीस और गुणा में क्या है तीन, और सेमी को सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा सेमी स्क्वायर आएगा। अब चौवालीस को तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा एक सौ बत्तीस सेमी स्क्वायर, यानी इस बेलन का जो संपूर्ण जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो आपके आ जाएगा एक सौ बत्तीस सेमी स्क्वायर। अब हमें निकालना है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो बेलन का जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसका फार्मूला क्या होता है टू पाई are कोष्टक आर प्लस एच. टू का टू लिखा है मैंने यहाँ पर, उसके बाद में इनके बीच में जो साइन आएगा वो गुणा का आएगा और पाई का मान क्या है बाईस बट्टे सात और गुणा में आर की वैल्यू क्या है तीन सेमी। उसके बाद में ब्रैकेट है, आर की वैल्यू लिखनी है आपको तीन सेमी, उसके बाद में प्लस का साइन है, एच की वैल्यू क्या है सात सेमी, ओके। अब दो को बाईस से गुणा किया तो चौवालीस और बटे में क्या है सात और गुणा में है तीन सेमी। उसके बाद में देखिए कोष्टक वाली जो नंबर है, ब्रैकेट में जो नंबर है उनको सॉल्व करेंगे तो तीन सेमी में सात सेमी ऐड करेंगे, जोड़ेंगे तो क्या आएगा दस सेमी। अब चौवालीस को तीन से मैंने गुणा किया तो क्या है एक सौ बत्तीस सेमी और गुणा में क्या है दस सेमी और बट्टे में क्या है सात। अब देखिए एक सौ बत्तीस को मैंने दस से गुणा किया तो मेरे पास आया तेरह सौ बीस, कितना आएगा तेरह सौ बीस। और इस सेमी को इस सेमी से गुणा करूंगा तो क्या आएगा सेमी स्क्वायर और बट्टे में क्या है सात, यानी सात का भाग तेरह सौ बीस में कितनी बार जाएगा आपकी एक सौ अट्ठासी पॉइंट पाँच सात सेमी स्क्वायर। तो ये आएगा आपके बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। उसके बाद में हमें निकालना है बेलन का आयतन। तो बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला है pi r square h, pi r square h. अब देखिए पाई का मान क्या है बाईस बटे सात, इनके बीच में साइन है वो किसका आएगा गुणा का। अब आर की वैल्यू क्या है तीन सेमी, अब यहाँ पर स्क्वायर है तो हमें दो बार लिखना है आर को, उसके बाद में गुणा में एच का मान, एच का मान कितना है सात सेमी। अब ये सात से ये सात कैंसिल, ओके। अब देखिए बाईस है, उसके बाद में गुणा तीन को तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा नौ, और सेमी को सेमी से गुणा करेंगे तो सेमी स्क्वायर और गुणा में क्या है एक सेमी, यानी सात से सात कैंसिल होगा तो कितना आएगा एक।
अब देखिए बाईस को नौ से गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठानवे और एक सौ अट्ठानवे को एक से गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठानवे आएगा। अब सेमी स्क्वायर को सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, सेमी क्यूब, यानी बेलन का जो आयतन है वो कितना आएगा आपके एक सौ अट्ठानवे सेमी क्यूब। क्वेश्चन नंबर तीन आपको दिया गया है कि एक बेलन के सिरे का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर है और इसकी ऊंचाई हमें दे रखी है इक्कीस सेमी। हमें बेलन का आयतन निकालना है और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए बेलन के सिरे का जो क्षेत्रफल है और बेलन का जो सिरा होता है वो वर्ताकार होता है, तो यहाँ पर जो क्षेत्रफल हमें दे रखा है वर्त का दे रखा है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। इससे हम निकालेंगे रेडियस, यानी हमें त्रिज्या निकालनी है और त्रिज्या और ऊंचाई अगर हमारे पास है तो हम आयतन भी निकाल सकते हैं और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, उसमें हमें दे रखा है क्वेश्चन में बेलन के सिरे का क्षेत्रफल, और बेलन के सिरे का जो क्षेत्रफल है वो कितना दे रखा है एक सौ चौपन सेमी स्क्वायर। और हम जानते हैं कि जो बेलन का जो सिरा होता है वो कैसा होता है, वर्ताकार। तो ये जो क्षेत्रफल दे रखा है ये हमें वर्त का क्षेत्रफल दे रखा है, कितना दे रखा है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। इसे हम रेडियस निकालेंगे और बेलन की जो ऊंचाई है उसका मान दे रखा है इक्कीस सेमी। अब वर्त का जो क्षेत्रफल है वो कितना है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। अब वर्त का जो क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला है पाई आर स्क्वायर और बराबर में क्या है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। अब देखिए पाई का मान क्या होता है बाईस बट्टे सात, इनके बीच में जो साइन है वो गुणा का है, आर का मान हमें निकालना है तो आर स्क्वायर और बराबर में क्या है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। इसके बट्टे में क्या लेंगे एक और इनको करेंगे वज्र गुणा यानी क्रॉस मल्टीप्लाई। अब एक को बाईस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा बाईस, और एक को आर स्क्वायर से गुणा करेंगे तो आर स्क्वायर और बराबर में सात को किससे गुणा करेंगे एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर से। तो इसको हम लिखेंगे एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर गुणा में सात। अब हमें निकालना है आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर को इधर लेके आएंगे और ये जो बाईस है ये किसमें है गुणा में है, तो ये इसके भाग में जाएगा यानी एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर गुणा सात बटे बाईस। अब ये बाईस का भाग एक सौ चौवन में कितनी बार जाता है सात बार, कितनी बार जाता है सात बार। तो आर स्क्वायर बराबर सात को सात से गुणा करेंगे तो क्या आएगा उनचास यानी उनचास, और सेमी स्क्वायर इसके साथ में लगा हुआ है। अब इसका स्क्वायर हटाएंगे यानी इस आर पर जो स्क्वायर लगा है इस स्क्वायर को हटाएंगे तो आगे वाला जो नंबर है उस पर क्या लगेगा रूट लगेगा यानी वर्गमूल लगेगा। अब उनचास है, उनचास है, इसका वर्गमूल क्या होता है सात, कितना होता है सात, और सेमी स्क्वायर का वर्गमूल क्या होता है सेमी। तो जो त्रिज्या है जो बेलन की जो त्रिज्या है वो कितनी आ गई है, सात सेमी, और ऊंचाई का मान हमारे पास इक्कीस सेमी दे रखा है। अब हमें बेलन का आयतन निकालना है। तो बेलन का जो आयतन होता है उसका फार्मूला क्या होता है, pi r square h. Pi का मान क्या हुआ है, बाईस बट्टे सात, और इनके बीच में साइन गुणा का है, रेडियस है जो त्रिज्या है वो हमें दे रखी है सात सेमी, और स्क्वायर है तो इसको दो बार लिखेंगे, और गुणा में एच का मान कितना है, इक्कीस सेमी। अब सात से सात काट दो, सात से सात कैंसिल, तो यहाँ पर क्या बचा है बाईस, और सात को सात से काटेंगे कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर वन सेमी बचेगा। उसके बाद में गुणा में सात सेमी है और गुणा में इक्कीस सेमी। ओके, अब बाईस को एक से गुणा करेंगे बाईस, और बाईस को सात से गुणा करेंगे एक सौ चौवन, और सेमी को इस सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा सेमी स्क्वायर, और गुणा में क्या है इक्कीस सेमी। अब एक सौ चौवन को इक्कीस से गुणा करेंगे तो तीन हज़ार दो सौ चौंतीस आएगा, और सेमी स्क्वायर को सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा सेमी क्यूब, यानी जो बेलन का आयतन है वो आ जाएगा आपके तीन हज़ार दो सौ चौंतीस सेमी क्यूब। अब हमें निकालना है बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो बेलन का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसका फार्मूला क्या होता है, two pi r h. Two का टू मैंने यहाँ पर लिख दिया है। उसके बाद में इनके बीच में जो साइन है वो किसका है, गुणा का। पाई की वैल्यू क्या है बाईस बट्टे सात, और गुणा में जो त्रिज्या है उसका मान कितना है सात सेमी, और गुणा में एच का मान कितना है इक्कीस सेमी। ये सात से सात कैंसिल, यहाँ पर वन आएगा। अब दो को बाईस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा चौवालीस, और गुणा में क्या है वन सेमी, और गुणा में क्या है इक्कीस सेमी। चौवालीस को एक से गुणा करेंगे चौवालीस, और चौवालीस को इक्कीस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा नौ सौ चौबीस, और सेमी को सेमी से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके सेमी स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर चार हमें दे रखा है कि दो लंबवर्तीय बेलन हैं। बेलन कितने हमारे पास दो। अब उनकी त्रिज्याओं का अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन, यानी ये पहले बेलन की त्रिज्या है और ये दूसरे बेलन की त्रिज्या है। उसके बाद में दोनों बेलन की ऊंचाइयों का अनुपात दे रखा है पाँच अनुपात चार, यानी ये पहले बेलन की ऊंचाई है और ये दूसरे बेलन की ऊंचाई है। और दोनों बेलनों के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। पहले हमें निकालना है कि दोनों बेलन हैं उनके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात, उसके बाद में उन दोनों के आयतन का अनुपात। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि दोनों जो बेलन हैं उनकी त्रिज्याओं का अनुपात कितना दे रखा है दो अनुपात तीन, यानी ये पहले बेलन की त्रिज्या है और ये दूसरे बेलन की त्रिज्या है। तो पहले बेलन की त्रिज्या कितनी है दो सेमी, कितनी है दो सेमी, और यहाँ पर पहला बेलन है तो इसकी जो त्रिज्या है उसको किससे दर्शाएंगे आर वन से, और दूसरे बेलन की जो त्रिज्या है वो कितनी दे रखी है तीन, तो इसको किससे दर्शाएंगे are to से, यानी ये आर वन है और ये क्या है are to. Okay, और दोनों बेलन की जो ऊंचाइयां हैं उनका अनुपात दे रखा है पाँच अनुपात चार। ये पहले बेलन की ऊंचाई है तो इसको एच वन से, और ये दूसरे बेलन की ऊंचाई है तो इसको एच टू से दर्शाएंगे। अब देखिए पहले बेलन की जो ऊंचाई है एच वन है उसका मान कितना है पाँच, और दूसरे बेलन की जो ऊंचाई है उसको एच टू से दर्शाएंगे तो इसका मान कितना है चार। अब हमें निकालना है सबसे पहले दोनों बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात। तो पहले बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बटे दूसरे बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। अब देखिए बेलन का जो वक्र पृष्ठ होता है उसका फार्मूला क्या होता है, two pi R H. Okay, अब दोनों में टू पाई तो दोनों में कॉमन है। उसके बाद में जो रेडियस है, जो त्रिज्या है और ऊंचाई है वो अलग अलग है। इसकी आर वन है और इसकी ऊंचाई एच वन, तो two pi R one H one, क्योंकि ये पहला बेलन है और पहले बेलन की त्रिज्या क्या होगी आर वन और पहले बेलन की ऊंचाई क्या होगी एच वन, और बटे दूसरे बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। तो देखिए टू पाई है ये तो सेम, उसके बाद में यहाँ पर दूसरा बेलन है तो दूसरे बेलन की जो त्रिज्या है उसका मान क्या आएगा are to और ऊंचाई का मान क्या आएगा एच टू। ओके, अब देखिए इस टू पाई से ये टू पाई कैंसिल, अब ऊपर बचा है आर वन एच वन और बटे में बचा है are to H two. तो आर वन का मान कितना है दो और गुणा इनके बीच में जो साइन है वो गुणा का आएगा, एच वन का मान कितना है पाँच और बटे में are to का मान कितना है तीन और गुणा में एच टू का मान कितना है चार। अब दो को पाँच से गुणा करेंगे तो क्या आएगा दस आएगा और बटे में तीन को चार से गुणा करेंगे तो क्या आएगा बारह। अब ये दोनों नंबर आपके किसकी टेबल में आते हैं, ये आते हैं आपकी दो की, यानी दो का जो पाड़ा होता है, जो टेबल होती है उसको कितनी बार बोलें कि टेन आए फाइव बार, और दो की टेबल में जो बारह है वो कितनी बार बोले छः बार, तो ये आपके आएगा पाँच बट्टे छः। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, इस दो को इस चार से काटेंगे तो कितना आएगा दो, ऊपर बचा है पाँच और नीचे बचा आपके तीन गुणा दो, तो तीन को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा छः, और पाँच बट्टा छः इसको अनुपात में लिखेंगे तो किस प्रकार से लिखेंगे पाँच अनुपात छः, यानी दोनों बेलन हैं उनके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफलों का जो अनुपात है वो कितना आएगा पाँच अनुपात छः। अब हमें निकालना है कि दोनों बेलन के जो आयतन हैं उनका अनुपात, तो सबसे पहले निकालेंगे पहले बेलन का आयतन और बटे दूसरे बेलन का आयतन। पहला जो बेलन है यानी बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच. पहला बेलन है तो यहाँ पर आर वन रखेंगे और ऊंचाई एच वन रखेंगे। दूसरा बेलन है तो पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर त्रिज्या क्या लेंगे टू और ऊंचाई क्या लेंगे एच टू। ओके, तो मैंने यही फॉर्मूला लिखा है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर पाई पाई दोनों में कॉमन है तो पाई से पाई कैंसिल, यहाँ पर आर वन का स्क्वायर और गुणा में क्या है एच वन और बटे are to का स्क्वायर गुणा एच टू। Are one का मान कितना है दो और इसका करेंगे स्क्वायर गुणा में एच वन का मान कितना है पाँच बटे में are to का मान है तीन और इसका करेंगे स्क्वायर गुणा में एच टू का मान क्या है चार। अब देखिए दो का स्क्वायर क्या होता है चार गुणा में है पाँच, तीन का स्क्वायर क्या होता है नौ और गुणा में क्या है चार, ये चार ये चार आपके क्या होंगे कट जाएंगे, ऊपर बचेगा पाँच और नीचे क्या बचेगा नौ, और पाँच बट्टा नौ है, इसको अनुपात में लिखेंगे तो किस प्रकार से लिखेंगे पाँच अनुपात नौ, तो ये आपके आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दे रखा है कि एक ठोस बेलन है जिसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ बासठ वर्ग सेमी है, यानी एक ठोस बेलन आपको दे रखा है और उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको दे रखा है क्वेश्चन में चार सौ बासठ वर्ग सेमी। वर्ग सेमी का मतलब क्या है सेमी स्क्वायर, और इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का एक तिहाई है, यानी एक बट्टे तीन भाग है, चार सौ बासठ का एक बट्टा तीन भाग है। तो बेलन का आयतन आपको ज्ञात करना है। तो देखिए हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि एक ठोस बेलन है और उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चार सौ बासठ सेमी स्क्वायर दे रखा है, यानी जो बेलन है उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, सूत्र क्या होता है टू पाई are कोष्टक आर प्लस एच, और बराबर में हमें दे रखा है चार सौ बासठ सेमी स्क्वायर। अब देखिए हम इसको सोल्व करेंगे तो टू पाई are को इस आर से गुणा करेंगे, यानी आर प्लस एच, ये दोनों किससे मल्टीप्लाई होंगे आपके टू पाई are से, तो टू पाई are को आर से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके टू पाई are square, और उसके बाद में प्लस का साइन है और टू पाई are को एच से गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके टू पाई आर एच, बराबर में क्या है चार सौ बासठ सेमी स्क्वायर। इसको क्या बनाएंगे समीकरण एक बनाएंगे। उसके बाद में देखिए जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब क्या है यहाँ पर टू पाई आर एच, और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में दिया गया है चार सौ बासठ। अब चार सौ बासठ का कितना है एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब क्या होता है एक बट्टे तीन, यानी एक बट्टे तीन भाग। तो चार सौ बासठ का एक बट्टे तीन भाग निकालेंगे तो ये कितना आएगा आपके एक सौ चौवन, यानी एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। तो एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर आपकी क्या है टू पाई आर एच, यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो टू पाई आर एच बराबर क्या है एक सौ चौवन। इसको बनाएंगे समीकरण दो। अब देखिए यहाँ पर टू पाई आर एच की जो वैल्यू है, इसका जो मान है वो कितना है एक सौ चौवन है। तो टू पाई आर एच का मान हम किस में रखेंगे समीकरण एक में रखेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिखा है कि टू पाई आर एच का मान समीकरण एक में रखने पर, तो टू पाई आर एच की जगह मैं क्या लिखूंगा एक सौ चौवन। यहाँ पर टू पाई are square वैसा का वैसा है, और यहाँ पर जो टू पाई आर एच है इसकी जगह मैं क्या लिखूंगा इसका मान लिखूंगा। इसका मान कितना है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर और बराबर में क्या है चार सौ बासठ सेमी स्क्वायर। अब देखिए टू पाई are square को बराबर में लाएंगे तो ये प्लस वाला जो नंबर है ये इसके इधर जाएगा तो ये आपके माइनस में जाएगा, यानी चार सौ बासठ सेमी स्क्वायर माइनस में क्या है एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर। अब इन दोनों में से माइनस करेंगे तो ये यहाँ पर क्या, क्या बचेगा तीन सौ आठ सेमी स्क्वायर, यानी टू पाई are square बराबर क्या है तीन सौ आठ सेमी स्क्वायर। अब पाई are square बराबर, यानी इस दो से मैंने इस तीन सौ आठ को काट दिया है, कैंसिल कर दिया है, तो ये यहाँ पर कितना आएगा, यानी दो का भाग तीन सौ आठ में कितनी बार जाएगा, एक सौ चौवन, यानी एक सौ चौवन बार। अब देखिए पाई का मान क्या होता है, बाईस बट्टे सात, और इनके बीच में गुणा का साइन है आर स्क्वायर, इसकी वैल्यू नहीं है हमारे पास, और बराबर में क्या है एक सौ चौवन, और इसके बट्टे में क्या लेंगे एक, और इन दोनों को क्या करेंगे वज्र गुणा करेंगे। अब देखिए एक को बाईस से गुणा करेंगे तो क्या आएगा बाईस, और एक को आर स्क्वायर से गुणा करेंगे तो आर स्क्वायर, और बराबर का साइन है, सात को किससे गुणा करेंगे एक सौ चौवन से, तो एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर इंटू में क्या है सेवन। अब देखिए यहाँ पर आर की वैल्यू हमें निकालनी है, तो आर स्क्वायर को इक्वल में लेके आएंगे, और ये जो बाईस है ये आपके गुणा में है तो ये भाग में आएगा, और बाईस का भाग किसके गुणा में आएगा, किसके भाग में आएगा एक सौ चौवन सेमी स्क्वायर गुणा सात, बटे में क्या आएगा बाईस। अब बाईस का भाग एक सौ चौवन में कितनी बार जाएगा, सात बार। तो मैं लिख सकता हूं कि आर स्क्वायर बराबर क्या है, सात को सात से मल्टीप्लाई करेंगे उनचास सेमी स्क्वायर। अब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इस पर क्या लगेगा, रूट लगेगा, और रूट उनचास का मान क्या होता है, सात होता है। तो जो त्रिज्या है वो कितनी आ चुकी है हमारे पास, सात सेमी। कितनी आ चुकी है, सात सेमी। अब आर का मान हमें एच भी निकालना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें बेलन का आयतन निकालना है। तो बेलन का जो आयतन होता है वो पाई आर स्क्वायर एच होता है, जहां पर हमें रेडियस भी चाहिए और हाइट भी चाहिए। तो आर का मान हमें समीकरण दो में रखना पड़ेगा, एक में भी रख के निकाल सकते हैं, लेकिन हम दो से निकालेंगे क्योंकि दो समीकरण है उसे जल्दी आ जाएगा। तो आर का मान समीकरण दो में रखने पर, ये लाइन आपको लिखनी है, और समीकरण दो हमारे पास क्या है, टू पाई आर एच बराबर कितना है वन फिफ्टी फोर। ओके, अब देखिए दो का दो, उसके बाद में इनके बीच में गुणा का साइन है, पाई का मान बाईस बट्टे सात गुणा में आर का मान कितना है सात सेमी, गुणा में एच का मान नहीं है तो एच का एच ही रखना है, और बराबर में क्या है वन फिफ्टी फोर। अब देखिए ये सात से ये सात कैंसिल, ओके, तो यहाँ पर बचा है दो गुणा बाईस गुणा में क्या बचा है एच, और बराबर में क्या है एक सौ चौवन। अब हमें एच का मान निकालना है तो एच को इक्वल में लेके आएंगे, तो ये दोनों नंबर आपके गुणा में है तो इस नंबर के भाग में जाएंगे, यानी वन फिफ्टी फोर अपॉन में टू इंटू बाईस। अब देखिए बाईस का भाग, ये जो बाईस है इसका भाग एक सौ चौवन में कितनी बार जाता है सात बार, और सेमी का भाग सेमी स्क्वायर में कितनी बार जाता है सेमी बार। तो h का मान कितना आ गया है सात बट्टे दो सेमी, कितना आ गया सात बट्टे दो सेमी। अब हमें निकालना क्या है क्वेश्चन में, बेलन का आयतन। तो देखिए बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला होता है pi r square h. Pi का मान क्या है बाईस बट्टे सात गुणा में आर का मान कितना है सात सेमी, यहाँ पर स्क्वायर है तो इस जो त्रिज्या है इसको दो बार लिखेंगे, और गुणा में एच है तो एच का मान कितना है सात बट्टे दो। अब इस दो से इस बाईस को काटेंगे कितनी बार, ग्यारह बार, और ये सात से ये सात कैंसिल हो जाएगा, तो ग्यारह को सात से गुणा करेंगे तो कितना आएगा सतहत्तर, और सतहत्तर को कितने से गुणा करेंगे सात से, तो ये आएगा आपके पाँच सौ उनचालीस। क्या आएगा पाँच सौ उनचालीस। और सेमी को सेमी से गुणा करेंगे सेमी स्क्वायर, और सेमी स्क्वायर को इस वन सेमी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा सेमी क्यूब। और वैसे भी आप जानते हैं कि जो आयतन है वो क्यूब में आता है, तो पाँच सौ उनचालीस सेमी क्यूब ये आपके आएगा बेलन का आयतन। क्वेश्चन नंबर छह आपको दे रखा है कि एक बेलन है उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दे रखा है छह सौ साठ वर्ग सेमी, यानी छह सौ साठ सेमी स्क्वायर। और उस बेलन की ऊंचाई कितनी दे रखी है पंद्रह सेमी, तो इसका आयतन निकालना है। यानी हमारे पास क्वेश्चन में आर का मान नहीं है, यानी त्रिज्या नहीं है, तो सबसे पहले त्रिज्या निकालेंगे किसे, वक्र पृष्ठीय से, यानी जो वक्र पृष्ठीय हमें दे रखा है छह सौ साठ, तो इसे हम त्रिज्या भी निकाल सकते हैं। और त्रिज्या निकालने के बाद हमें निकालना है बेलन का आयतन। देखिए सबसे पहले हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि जो बेलन है उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दे रखा है छह सौ साठ सेमी स्क्वायर, और बेलन की जो ऊंचाई है वो हमें दे रखी है पंद्रह सेमी, यानी एच का मान हमारे पास पंद्रह सेमी। अब हमें निकालना है त्रिज्या, तो त्रिज्या निकालने के लिए हम क्या करेंगे, जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें दे रखा है टू पाई आर एच, वो कितना दे रखा है छह सौ साठ सेमी स्क्वायर। अब देखिए दो दो से इस इस दो से मैं इस छह सौ साठ को भाग कर सकता हूं, यानी दो का भाग इस छह सौ साठ में पूरा जाता है, कितनी बार जाएगा तीन सौ तीस बार जाएगा। ओके, तो यहाँ पर पाई का मान क्या है बाईस बट्टे सात और गुणा में आर का मान आर, क्योंकि त्रिज्या हमें निकालनी है, और एच का मान हमारे पास कितना है पंद्रह सेमी, और बराबर में क्या है तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर। इसके बटे में क्या लेंगे एक, और इनको क्या करेंगे वज्र गुणा। अब देखिए एक को बाईस से गुणा करेंगे बाईस, एक को आर से गुणा करेंगे आर, और एक को पंद्रह से गुणा करेंगे पंद्रह, और सात को किससे गुणा करेंगे तीन सौ तीस से, तो तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर गुणा में क्या है सात। अब देखिए आर का मान हमें निकालना है, तो आर को इक्वल में लेके आएंगे, तो ये दोनों नंबर आपके गुणा में है, तो ये आगे वाला जो नंबर है उसके बटे में जाएंगे, यानी तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर गुणा सात बटे में क्या आएगा आपके बाईस भी आएगा और पंद्रह भी आएगा। अब देखिए पंद्रह का भाग मैंने इसमें दिया है, कितनी बार जाएगा बाईस बार जाएगा, और बाईस से ये बाईस कैंसिल, यानी क्या बचा है सात बचा है, तो त्रिज्या है वो कितनी आएगी आपके सात सेमी। अब हमें निकालना क्या है बेलन का आयतन, तो बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला क्या होता है आपके पाई आर स्क्वायर एच. क्या होता है pi r square h. Pi का मान क्या है बाईस बट्टे सात गुणा में आर का मान, यानी त्रिज्या हमारे पास है सात सेमी, इसको कितनी बार लिखेंगे दो बार, क्योंकि हमारे पास स्क्वायर है और स्क्वायर में हम दो बार लिखते हैं, और गुणा में एच का मान कितना है पंद्रह सेमी।
सात से सात कैंसिल। अब देखिए इस बाईस को सात से गुणा करेंगे एक सौ चौवन आएगा और सेमी को सेमी से गुणा करेंगे सेमी स्क्वायर आएगा, गुणा में क्या है पंद्रह सेमी। अब एक सौ चौवन को पंद्रह से गुणा करेंगे तो दो हज़ार तीन सौ दस आएगा और सेमी स्क्वायर को सेमी से गुणा करेंगे तो क्या आएगा सेमी क्यूब। नंबर सात आपको दे रखा है कि एक बेलन है उसका आयतन आपको दे रखा है, यानी बेलन का आयतन कितना दे रखा है तीस पाई सेमी क्यूब और आधार का क्षेत्रफल आपको दे रखा है छह पाई सेमी क्यूब। अब हमें निकालना है बेलन की ऊंचाई। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके आगामी एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए सबसे पहले हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि बेलन का आयतन, तो बेलन का आयतन कितना दे रखा है तीस पाई सेमी क्यूब और आधार का क्षेत्रफल हमें दे रखा है छह पाई सेमी क्यूब। हमें निकालनी है बेलन की ऊंचाई, तो ऊंचाई बराबर एक फार्मूला होता है जो मैंने आपको सोलह पॉइंट एक वाली जो एक्सरसाइज है प्रश्नमाला है उसमें भी मैंने एक क्वेश्चन आपको बताया था कि ऊंचाई बराबर क्या फार्मूला होता है, आयतन बट्टे क्षेत्रफल। क्या होता है आयतन बट्टे क्षेत्रफल, यानी वॉल्यूम अपॉन एरिया। हाइट बराबर क्या होता है, एच बराबर होता है वॉल्यूम अपॉन एरिया, और वॉल्यूम यानी आयतन है वो आपको दे रखा है क्वेश्चन में तीस पाई सेमी क्यूब और जो एरिया है जो क्षेत्रफल है वो हमें दे रखा है छह पाई सेमी स्क्वायर। अब देखिए पाई से पाई कैंसिल, छह का भाग तीस में कितनी बार जाता है पांच बार, सेमी स्क्वायर का भाग सेमी क्यूब में कितनी बार जाएगा वन सेमी बार। तो इसकी जो हाइट है बेलन की जो ऊंचाई है उसका मान कितना आएगा पांच सेमी। क्वेश्चन नंबर आठ आपको दे रखा है कि एक बेलन का आयतन और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें दे रखा है सोलह सौ पचास घन सेमी। यहाँ पर घन सेमी का मतलब क्या है सेमी क्यूब है। क्या है सेमी क्यूब, यानी बेलन का जो आयतन है वो हमारे पास है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब या घन सेमी, और जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो हमारे पास है छह सौ साठ वर्ग सेमी, और वर्ग सेमी का मतलब क्या है सेमी स्क्वायर। अब हमें निकालना है बेलन की त्रिज्या निकालनी है और ऊंचाई, यानी बेलन की जो आर है और जो एच है वो हमें निकालना है। तो देखिए क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि बेलन का जो आयतन है वो कितना दे रखा है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब, और बेलन का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो कितना दे रखा है छह सौ साठ सेमी स्क्वायर। अब हमें निकालना है बेलन की त्रिज्या और बेलन की ऊंचाई, यानी आर और एच, ये दोनों ही हमें क्वेश्चन में निकालने हैं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखिए बेलन का जो आयतन है, सबसे पहले बेलन का आयतन दे रखा है तो आयतन बराबर लिखेंगे, और आयतन ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, और जो ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में दे रखा है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब यानी पाई आर स्क्वायर एच, यानी बेलन का आयतन बराबर क्या है सोलह सौ पचास। तो बेलन का आयतन क्या होता है सो पाई आर स्क्वायर एच, और बराबर में क्या दे रखा है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब। इसको बनाएंगे समीकरण एक।
अब आगे आपको दे रखा है कि बेलन का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, और बराबर में क्या दे रखा है हमें छह सौ साठ। ओके, अब देखिए यहाँ से इस दो से इस छह सौ साठ यानी दो का भाग छह सौ साठ में कितनी बार जाता है आपके तीन सौ तीस बार जाता है। कितनी बार जाता है, तीन सौ तीस बार। अब देखिए यहाँ पर क्या बचा है हमारे पास, पाई आर एच, तो पाई आर एच बराबर मैंने लिख दिया है तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर। अब देखिए मुझे आर निकालना है तो आर को इक्वल में लेके आएंगे, आर को किस में लाएंगे, इक्वल में। तो यहाँ पर बचा है आपके पाई एच जो आपके गुणा में है, तो ये इसके बट्टे में जाएगा, यानी तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर बट्टे में क्या आएगा, पाई एच। इसको बनाएंगे समीकरण दो, क्या बनाएंगे, समीकरण दो। अब देखिए आर का जो मान है, ये आपके आर का मान है तीन सौ तीस सेमी स्क्वायर बटे में क्या है, पाई एच। ये हम किस में रखेंगे, समीकरण एक में रखेंगे। जो समीकरण एक आप देख सकते हैं यहाँ पर पाई है और आर की जगह हम क्या रख देंगे, वो मान रख देंगे और इसका स्क्वायर करेंगे, गुणा में एच है और बराबर में है सोलह सौ पचास। अब देखिए पाई का पाई, उसके बाद में जो आर स्क्वायर था, क्या था, आर स्क्वायर, तो मैंने आर की जगह में मान रख रहा हूँ तीन सौ तीस बटे में पाई एच और इसका क्या करेंगे, होल स्क्वायर, और गुणा में क्या है एच और बराबर में है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब। अब देखिए पाई का पाई, उसके बाद में तीन सौ तीस का स्क्वायर है तो तीन सौ तीस गुणा तीन सौ तीस, मैंने इस नंबर को दो बार लिख दिया और बट्टे में पाई एच, तो पाई को भी दो बार लिखेंगे और एच को भी दो बार लिखेंगे और बराबर में क्या है सोलह सौ पचास। अब देखिए इस पाई से ये पाई कैंसिल और ये एच से एच कैंसिल। अब तीन सौ तीस को तीन सौ तीस से गुणा किया है और बट्टे में क्या बचा है पाई एच और बराबर में क्या है सोलह सौ पचास। अब इसको करेंगे वज्र गुणा, तो एक को मैं गुणा करूंगा तीन सौ तीस गुणा तीन सौ तीस से, तो ये आपके तीन सौ तीस गुणा तीन सौ तीस आएगा और पाई गुणा एच, इसको इससे गुणा करेंगे तो ये भी आपके इसमें गुणा में आएगा, यानी पाई एच को गुणा करेंगे सोलह सौ पचास से, तो पाई गुणा एच गुणा सोलह सौ पचास, या सोलह सौ पचास को पहले लिख दो, पाई एच को बाद में लिख दो, ओके, बराबर में है तीन सौ तीस गुणा तीन सौ तीस। अब देखिए सोलह सौ पचास गुणा पाई का मान क्या होता है बाईस बटे सात गुणा में एच और बराबर में तीन सौ तीस गुणा तीन सौ तीस। अब हमें मान क्या निकालना है एच का, तो एच को इक्वल में लेके आएंगे तो देखिए ये वाला जो नंबर है और ये दोनों नंबर हैं सोलह सौ पचास गुणा बाईस, ये आपके इसके बट्टे में आएंगे और ये जो सात है ये इसके गुणा में आएगा ऊपर। ओके, अब देखिए जीरो से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल और तैंतीस का भाग, तैंतीस का भाग यानी ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह का भाग तैंतीस में तीन बार जाता है और इसमें कितनी बार जाता है, दो बार। ओके, अब दो का भाग इसमें देंगे तो यह आएगा आपके वन, यह आएगा आपके सिक्स और यह आपके आएगा फाइव, यानी एक सौ पैंसठ। और एक सौ पैंसठ से एक सौ पैंसठ कट जाएंगे और सात को तीन से गुणा करेंगे तो क्या आएगा इक्कीस सेमी। तो यह आपकी ऊंचाई आएगी इक्कीस सेमी। अब h का जो मान है, h का मान हमने ज्ञात कर लिया है इक्कीस सेमी, उसका मान हम समीकरण एक में रखेंगे तो r का मान आ जाएगा। और समीकरण एक है हमारे पास पाई आर स्क्वायर एच बराबर में क्या है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब। पाई का मान बाईस बटे सात होता है, गुणा में आर स्क्वायर, इसका मान हमें निकालना है, गुणा में एच का मान हमारे पास दे रखा है इक्कीस सेमी जो हमने ज्ञात किया है, और बराबर में है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब। अब सात का भाग इक्कीस में कितनी बार जाता है, तीन बार, तो मैं इसको लिख सकता हूं कि बाईस गुणा में आर स्क्वायर गुणा में तीन सेमी और बराबर में क्या है सोलह सौ पचास सेमी क्यूब। मुझे आर स्क्वायर निकालना है तो आर स्क्वायर को बाहर लाएंगे और ये दोनों नंबर आपके बाईस गुणा तीन ये इस नंबर के बट्टे में जाएंगे। देखिए बाईस का जो भाग है वो सोलह सौ पचास में जाएगा आपके पचहत्तर बार यानी पिचहत्तर बार, और तीन का भाग पिचहत्तर में कितनी बार जाएगा पच्चीस बार, तो आर स्क्वायर बराबर पच्चीस सेमी स्क्वायर। अब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इस पर रूट लगेगा और रूट पच्चीस का मान क्या होता है, यानी आर स्क्वायर बराबर आपके पास है पच्चीस। तो इसका स्क्वायर हटाओगे तो क्या लगेगा आगे वाले नंबर पर रूट, और रूट पच्चीस का मान क्या होता है पाँच सेमी, पाँच होता है, और सेमी स्क्वायर का वर्गमूल होता है सेमी। तो जो त्रिज्या है वो कितनी आएगी पाँच सेमी, और जो ऊंचाई है उसका मान क्या आएगा इक्कीस सेमी। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दे रखा है कि एक बेलन है उसकी ऊंचाई व त्रिज्या आपको दे रखी है। बेलन की ऊंचाई का मान दे रखा है सात पॉइंट पाँच और त्रिज्या का मान दे रखा है तीन पॉइंट पाँच। अब देखिए इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल में आपको अनुपात निकालना है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बट्टे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो आपके क्या आएगा अनुपात आएगा, वो अनुपात आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि बेलन की जो ऊंचाई है उसका मान दे रखा है सात पॉइंट पाँच सेमी और बेलन की जो त्रिज्या है आर का मान है वो हमारे पास है तीन पॉइंट पाँच सेमी। हमें निकालना है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल में अनुपात। तो अनुपात बराबर होता है आपके जिसके बारे में आपको अनुपात निकालना है। तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बट्टे में निकला है आपको, बट्टे में आपको लिखना है कि बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल।
अब अनुपात बराबर बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल है उसका फार्मूला होता है टू पाई are कोष्टक are plus H और बट्टे बेलन का जो वक्र पृष्ठ है उसका फार्मूला होता है टू पाई आर एच। अब देखिए टू पाई are से टू पाई are cancel, ऊपर क्या बचा है आर प्लस एच और बट्टे में क्या बचा है एच। आर का मान कितना है तीन पॉइंट पाँच सेमी और प्लस का साइन है और एच का मान कितना है सात पॉइंट पाँच सेमी, बट्टे में क्या है एच, एच का मान कितना है सात पॉइंट पाँच सेमी। अब देखिए तीन पॉइंट पाँच में सात पॉइंट पाँच जोड़ेंगे तो यह आएगा आपके ग्यारह सेमी और बट्टे में क्या है सात पॉइंट पाँच सेमी। अब इसका पॉइंट हटाने के लिए दस से गुणा करना पड़ेगा, तो ग्यारह को दस से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके एक सौ दस और सात पॉइंट पाँच को दस से गुणा करेंगे तो इसका पॉइंट हटेगा, यह आएगा आपके पिचहत्तर। कितना आएगा पिचहत्तर। अब इसको पाँच से काटेंगे तो यह आएगा आपके बाईस, यानी पाँच का भाग एक सौ दस में बाईस बार और पाँच का भाग इसमें पंद्रह बार, तो यह आपके अनुपात आएगा बाईस अनुपात पंद्रह। टेन आपको दे रखा है कि बीस मीटर गहरा और सात मीटर व्यास का एक कुआं खोदा गया है। यानी जो कुआं है और कुआं किसके आकार का होता है आपके, आप जानते हैं बेलन के आकार का होता है। तो बेलन का जो गहराई है, बेलन की जो गहराई है, गहराई का दूसरा नाम क्या होता है ऊंचाई, यानी बेलन की जो ऊंचाई है वो आपको दे रखी है बीस मीटर और बेलन के आकार का है कुआं, और कुआं है उसका व्यास कितना दे रखा है, यानी बेलन का व्यास कितना दे रखा है सात मीटर, तो इसकी त्रिज्या है वो कितनी आएगी सात बटे दो। अब इससे निकली मिट्टी से बाईस मीटर गुणा चौदह मीटर माप का एक चबूतरा बनाया गया है। यानी कुएं से जो माटी खोदी जाती है उस माटी से, उस मिट्टी से क्या बनाया जाता है, एक चबूतरा बनाया जाता है। और यहाँ पर जो चबूतरा बनाया जाएगा वो चबूतरा किसके आकार का होगा, घनाभ के आकार का। जहाँ पर घनाभ की लंबाई आपको दे रखी है बाईस मीटर और चौड़ाई आपको दे रखी है चौदह मीटर। अब आपको चबूतरे की ऊंचाई पूछी है, यानी घनाभ की ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है। तो कैसे करेंगे, एक साइड में आपको घनाभ का आयतन लिखना है और इक्वल में आपको बेलन का आयतन लिखना है। तो देखिए सबसे पहले हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया है, बेलन की ऊंचाई, और ऊंचाई को किससे नोट करते हैं, एच से। तो एच का मान हमारे पास दे रखा है बीस मीटर, यानी गहराई, गहराई का दूसरा नाम क्या होता है ऊंचाई। तो वहां पर कुएं की जो गहराई है वो दे रखी है, गहराई का मतलब क्या होता है ऊंचाई। तो बेलन की जो ऊंचाई है उसका मान क्या आएगा बीस मीटर, और बेलन का जो व्यास है वो कितना है सात मीटर, यानी कुएं का व्यास दे रखा है आपको सात मीटर, और कुआं है वो बेलन के आकार का होता है। कुआं किसके आकार का होता है, बेलन के आकार का। तो बेलन का व्यास सात मीटर है, तो बेलन की जो त्रिज्या है आर है उसका मान क्या आ जाएगा सात बट्टे दो मीटर, यानी व्यास की आधी क्या होती है त्रिज्या।
अब चबूतरा है, चबूतरा किसके आकार का होता है, घनाभ के आकार का होता है। तो यहाँ पर चबूतरे की लंबाई लिख दो या घनाभ की लंबाई लिख दो। तो यहाँ पर चबूतरे की लंबाई है बाईस मीटर, यानी घनाभ की लंबाई है बाईस मीटर, और चौड़ाई का मान क्या है चौदह मीटर, और चबूतरे की जो ऊंचाई है यानी घनाभ की ऊंचाई है एच है, उसका मान हमें ज्ञात करना है। इधर हमें लिखना है घनाभ का आयतन बराबर में क्या है, बेलन का आयतन। ओके, क्योंकि कुएं से जो मिट्टी खोदी जा रही है, अंदर से मिट्टी हम खोद रहे हैं, तो अंदर से वहां से मतलब क्या है कि जो आयतन है वो निकाला जाएगा। तो घनाभ का आयतन बराबर में है बेलन का आयतन। अब देखिए घनाभ का आयतन है, इसका फार्मूला है आपके लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, और बेलन का आयतन है pi r square h. Okay, लंबाई का मान कितना दे रखा है बाईस मीटर, चौड़ाई का मान है चौदह मीटर, ऊंचाई को मैंने क्या माना है एच, बराबर में पाई का मान बाईस बट्टा सात, और इनके बीच में साइन आएगा गुणा का, और आर का मान है यानी जो त्रिज्या है वो सात बट्टे दो मीटर है। अब यहाँ पर स्क्वायर है तो इसको कितनी बार लिखेंगे, दो बार, और गुणा में एच का मान क्या है बीस मीटर। अब इसको मैंने सरल किया यानी ये वैसा का वैसा आएगा। अब ये सात से सात कैंसिल और दो से बाईस कैंसिल, कितनी बार ग्यारह बार, कितनी बार ग्यारह बार, और इस दो से इस बीस को मैंने काट दिया दस बार, यानी बाईस मीटर गुणा चौदह मीटर गुणा एच बराबर में क्या है ग्यारह मीटर गुणा में सात मीटर और गुणा में है दस मीटर। ओके, अब देखिए इसको आगे सरल करेंगे। यहाँ पर जो एच है इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, इसका मान ज्ञात करना है। तो एच को इधर लाएंगे तो ये दोनों जो नंबर है आपके बाईस मीटर गुणा चौदह मीटर, ये आपके दोनों गुणा में है तो ये इस नंबर के भाग में जाएंगे, यानी ग्यारह मीटर गुणा सात मीटर गुणा दस, इसके बट्टे में आएगा बाईस मीटर गुणा चौदह मीटर। अब देखिए ग्यारह से बाईस को काटेंगे कितनी बार, दो बार, मीटर से मीटर कट गया। अब दो का भाग दस में कितनी बार जाता है, पांच बार, मीटर से मीटर कैंसिल, और सात का भाग चौदह में कितनी बार जाएगा, दो बार। ऊपर क्या बचा है पांच मीटर और नीचे क्या बचा है दो, और पांच बटा दो बराबर आप लिख सकते हैं कि दो पॉइंट पाँच मीटर, यानी दो का भाग जब पाँच में देंगे तो कितना आएगा, दो पॉइंट पाँच मीटर आएगा। तो जो चबूतरे की ऊंचाई है, बेलन जो घनाभ की ऊंचाई है या चबूतरे की ऊंचाई है, उसका मान क्या आएगा पाँच बटे दो मीटर या दो पॉइंट पाँच मीटर। तो नंबर ग्यारह आपको दे रखा है कि एक बेलनाकार बर्तन है, यानी बेलन के आकार का एक बर्तन है जिसमें तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब पानी भरा जा सकता है, यानी ये यहाँ पर सेमी क्यूब में दे रखा है तो ये आयतन होगा। अगर यहाँ पर स्क्वायर में होता है तो उसको हम क्षेत्रफल मानते, यानी क्यूब में आपके आयतन आता है। तो बेलनाकार जो बर्तन है उसका आयतन आपको दे रखा है तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब, और बर्तन की जो भीतरी त्रिज्या है वो दे रखी है आपको चौदह सेमी, उस तो आपको भीतरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और वक्र पृष्ठ का जो फार्मूला है बेलन के वो होता है टू पाई आर एच। अब देखिए एच हमारे पास नहीं है तो सबसे पहले हम एच निकालेंगे और एच किससे निकालेंगे, बेलन का जो आयतन है उससे, क्योंकि बेलन का आयतन हमें दे रखा है तो बेलन के आयतन से सबसे पहले हमें एच निकालना है, उसके बाद में हम उसका भीतरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। देखिए क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि बेलन की जो त्रिज्या है, बेलन की जो रेडियस है उसका मान दे रखा है चौदह सेमी और बेलन का जो आयतन है वो हमें दे रखा है तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब। अब बेलन का जो आयतन होता है उसका फार्मूला है आपके पाई आर स्क्वायर एच, जहां पर एच का मान हमें ज्ञात करना है और बराबर में हमें दे रखा है तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब। पाई का मान क्या होता है बाईस बट्टे सात, इनके बीच में साइन है गुणा का, आर का मान क्या है चौदह सेमी, तो यहाँ पर स्क्वायर है तो इसको कितनी बार लिखेंगे दो बार, यानी चौदह सेमी गुणा चौदह सेमी और गुणा में क्या है एच और बराबर में हमें दे रखा है तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब, इसके बट्टे में एक लिखेंगे और इनको करेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई यानी वज्र गुणा। तो एक को बाईस से गुणा किया मैंने बाईस आया और यहाँ पर एक को चौदह सेमी से गुणा करेंगे चौदह सेमी आएगा और एक को इस चौदह सेमी से गुणा करेंगे तो यहाँ भी चौदह सेमी और एक को एच से गुणा करेंगे तो यहाँ भी एच आएगा। अब तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, किससे गुणा करेंगे सात से, तो यह आएगा आपके तीस हजार आठ सौ सेमी क्यूब गुणा सात। अब हमें निकालना है एच का मान, तो एच को इक्वल में लेके आएंगे तो यहाँ पर ये तीनों नंबर यानी बाईस इंटू चौदह सेमी इंटू चौदह सेमी, ये तीनों नंबर इस वाले नंबर के भाग में आएंगे यानी बट्टे में आएंगे। सो आप जानते हैं, और सात का भाग चौदह में कितनी बार जाएगा दो बार, कितनी बार जाएगा दो बार, और बाईस का भाग इसमें देंगे तो ये आपके जाएगा चौदह सौ बार, कितनी बार चौदह सौ बार, और चौदह का भाग चौदह सौ में कितनी बार जाता है सौ बार, और दो का भाग सौ में कितनी बार जाता है पचास बार। तो h का मान क्या है आपकी पचास सेमी। अब हमें बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है यानी भीतरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। तो वक्र पृष्ठ का फार्मूला क्या होता है आपकी टू पाई आर एच, जहां पर टू का टू मैंने रखा है, इनके बीच में साइन आएगा गुणा का, पाई का मान क्या होता है बाईस बट्टे सात गुणा में आर का मान क्या है चौदह सेमी, एच का मान क्या है पचास सेमी, यानी आर का मान तो हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में दे रखा है लेकिन एच का मान हमारे पास नहीं था, तो सबसे पहले हमने एच का मान निकाला। एच का मान कितना है हमारे पास पचास सेमी। अब देखिए सात का भाग चौदह में कितनी बार जाएगा दो बार, अब दो को बाईस से गुणा करेंगे क्या आएगा चौवालीस, गुणा में क्या है दो सेमी और गुणा में क्या है पचास सेमी।
चौवालीस को दो सेमी से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके अट्ठासी सेमी और गुणा में है पचास सेमी। अट्ठासी सेमी को पचास सेमी से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके चवालीस सौ सेमी स्क्वायर। तो बेलन का जो भीतरी वक्र क्षेत्रफल है वो कितना आएगा, चवालीस सौ सेमी स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर बारह आपको दे रखा है कि एक खोखले बेलन की मोटाई दो सेमी है और इसका भीतरी व्यास है वो चौदह सेमी दे रखा है और ऊंचाई छब्बीस सेमी दे रखी है। बेलन के दोनों सिरे क्या हैं, खुले हैं। तो खोल खोखले बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो देखिए क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि खोखला जो बेलन है, खोखले बेलन की जो मोटाई है वो कितनी दे रखी है, दो सेंटीमीटर, और खोखले बेलन का जो भीतरी व्यास है वो कितना दे रखा है, चौदह सेमी। तो खोखले बेलन की भीतरी जो त्रिज्या है वो कितनी आ जाएगी, सात सेमी आ जाएगी। क्या आ जाएगी, सात सेमी। यानी व्यास, भीतरी व्यास चौदह सेमी है तो भीतरी त्रिज्या का मान कितना आएगा, सात सेमी। उसके बाद में खोखले बेलन की त्रिज्या यानी यहाँ पर त्रिज्या है वो दो ली जाएंगी, जिस त्रिज्या का मान बड़ा है उसको आर वन लिखेंगे, जिस त्रिज्या का मान छोटा है उसको are to लिखेंगे। तो are to का मान हमारे पास सात सेमी है। अब हमें निकालना है आर वन, यानी खोखला जो बेलन है उसकी बाह्य बाह्य त्रिज्या हमें निकालनी है। तो उसकी भीतरी त्रिज्या का मान कितना है, सात सेमी, और उसकी मोटाई कितनी है, दो सेमी। तो उसकी मोटाई में क्या जोड़ेंगे, उसकी भीतरी त्रिज्या जोड़ेंगे तो उस बेलन की बाह्य त्रिज्या आ जाएगी। तो आर वन का मान कितना है, नौ सेमी। अब बेलन के दोनों सिरे क्या हैं, खुले हुए हैं। बेलन के दोनों सिरे क्या हैं, खुले हुए हैं। तो खोखला जो बेलन है उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या बनेगा, तो इसका फार्मूला है जो आपको याद करना है, टू पाई कोष्टक R one plus R two कोष्टक H plus R one minus R two. अब देखिए दो का दो मैंने यहाँ पर लिख दिया है और उसके बाद में इनके बीच में जो साइन आएगा वो आएगा मल्टीप्लाई यानी गुणा। पाई का मान क्या है बाईस बट्टे सात, आर वन का मान क्या है nine semi plus R two का मान है सेवन सेमी, उसके बाद में ब्रैकेट एच का मान क्या है छब्बीस सेमी जो हमें दे रखा है, प्लस are one का मान नौ सेमी माइनस are to का मान क्या है सात सेमी, जो मैंने मान रखे हैं इस फॉर्मूले में। अब इसको सरल करेंगे, दो को बाईस से गुणा करेंगे, चवालीस बटे में क्या है सात, उसके बाद में है गुणा। अब देखिए ब्रैकेट हटाएंगे तो गुणा का साइन लगेगा और नौ सेमी और सात सेमी इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा सोलह सेमी। उसके बाद में इस ब्रैकेट को सरल करेंगे यानी इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा गुणा आएगा। अब देखिए छब्बीस में नौ जोड़ेंगे तो ये आएगा आपके थर्टी फाइव यानी कितना आएगा पैंतीस, और पैंतीस में से कितना माइनस करेंगे सात, तो ये आएगा आपके ट्वेंटी एट यानी अट्ठाईस सेमी। अब सात का भाग अट्ठाईस में कितनी बार जाता है चार बार, अब चौवालीस सेमी चौवालीस आ गया, यहाँ पर सोलह सेमी, यहाँ पर चार सेमी। अब देखिए इन तीनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपके दो हज़ार आठ सौ सोलह सेमी स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर तेरह आपको दे रखा है कि एक खोखला बेलन है, उसके दोनों सिरे क्या हैं, खुले हुए हैं। वैसा ही क्वेश्चन है जो हमने बारह में किया था, जिसकी ऊंचाई हमें दे रखी है बीस सेमी, यानी एच का मान हमारे पास है बीस सेमी और अंतः और बाह्य व्यास दे रखा है। अंतः व्यास कितना है, छब्बीस सेमी, तो अंतः त्रिज्या क्या होगी तेरह सेमी और बाह्य व्यास क्या है तीस सेमी, तो इसकी त्रिज्या का मान क्या होगा पंद्रह सेमी। और त्रिज्या, किस त्रिज्या का मान बड़ा है, बाह्य जो त्रिज्या है वो बड़ी है तो उसको आर वन लिखेंगे और अंतः जो त्रिज्या है वो तेरह सेमी है जो छोटी है उसको are to लिखेंगे। और इस खोखले बेलन का हमें आयतन निकालना है। देखिए क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि बेलन की जो ऊंचाई है, ऊंचाई को किससे दर्शाते हैं, एच से। एच का मान हमारे पास है बीस सेमी। अब हमें बेलन का अंतः व्यास दे रखा है छब्बीस सेमी, तो बेलन की जो अंतः त्रिज्या है उसका मान क्या आएगा तेरह सेमी, यानी व्यास छब्बीस है तो तेरह जो त्रिज्या है उसका मान तेरह आ जाएगा। और बेलन का जो बाह्य व्यास है, बाहरी व्यास है वो तीस सेमी दे रखा है, तो बाह्य त्रिज्या का मान क्या आएगा पंद्रह सेमी। अब यहाँ पर हमारे पास त्रिज्या का मान यानी दो त्रिज्या है हमारे पास, एक तेरह सेमी है और एक पंद्रह सेमी। जिस त्रिज्या का मान बड़ा है उसको क्या लिखेंगे आर वन, और जिस त्रिज्या का मान छोटा है उसको क्या लिखेंगे are to, जो ऑलरेडी मैंने बता बता दिया है आपको। उसके बाद में हमें निकालना है क्वेश्चन में खोखले बेलन का आयतन। तो खोखले बेलन का जो आयतन है उसका फार्मूला होता है पाई एच कोष्टक आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर। अब पाई का मान क्या होता है बाईस बट्टे सात गुणा, इनके बीच में साइन आएगा गुणा का, एच का मान क्या है बीस सेमी, उसके बाद में कोष्टक आर वन का मान है पंद्रह सेमी, यहाँ पर whole square minus R two का मान क्या है तेरह सेमी और इसका होल स्क्वायर। अब बाईस को बीस से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके चार सौ चालीस सेमी और बटे में क्या है सात गुणा पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है दो सौ पच्चीस और सेमी का स्क्वायर सेमी स्क्वायर माइनस तेरह का स्क्वायर क्या आएगा एक सौ उनहत्तर यानी एक सौ उनहत्तर और सेमी का स्क्वायर सेमी स्क्वायर। अब देखिए चार सौ चालीस सेमी बट्टे में क्या है सात और गुणा में इन दोनों को माइनस करेंगे, दो सौ पच्चीस में से एक सौ उनसठ जब माइनस करेंगे तो ये बचेगा आपके छप्पन यानी छप्पन सेमी स्क्वायर। और सात का भाग छप्पन में कितनी बार जाता है आठ बार, कितनी बार जाता है आठ बार। तो यहाँ पर बचा है हमारे पास चार सौ चालीस सेमी गुणा में आठ सेमी स्क्वायर। अब चार सौ चालीस को आठ से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके तीन हज़ार पाँच सौ बीस और सेमी स्क्वायर को सेमी से गुणा करेंगे तो यह आएगा आपके सेमी क्यूब, यानी खोखला जो बेलन है उसका आयतन कितना है हमारे पास तीन हज़ार पाँच सौ बीस सेमी क्यूब।